नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना आईएनएस विक्रांत की कमीशनिंग के बाद एक और युद्धपोत को अपने बेड़े में शामिल करने जा रही है, जिसका नाम है तारागिरी। और तारागिरी एक स्टेल्थ फ्रिगेट है, जिसे कल ही लॉन्च किया गया है। तो आइए जानते हैं इसकी खासियतों के बारे में और ये कितना ताकतवर है। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, तारागिरी देश में पी सेवेंटीन ए फ्रिगेट के तहत बनने वाला तीसरा युद्धपोत है और इसका निर्माण मुंबई के मझगांव डाक शिप बिल्डर्स ने किया है, जहां कल इसे लॉन्च किया गया। और तारागिरी का नाम गढ़वाल में स्थित हिमालय की पहाड़ी श्रृंखला के नाम पर रखा गया है। तारागिरी को इंटीग्रेटेड कंस्ट्रक्शन मेथडोलॉजी से बनाया गया है, यानी इसके अलग अलग हिस्सों को विभिन्न जगहों पर बनाया गया है और फिर उसे लाकर एक साथ जोड़ दिया गया है। और इसे 10 सितंबर 2020 को बनाना शुरू किया गया था। भारतीय नौसेना में यह अगस्त 2025 तक शामिल भी हो जाएगा। वहीं तारागिरी पर लगे हथियारों की बात करें तो तारागिरी पर एंटी एयर वारफेयर के लिए भविष्य में सतह से हवा में मार करने वाली बत्तीस बाराक ए टी आर मिसाइल या फिर भारत का सीक्रेट हथियार V L S R SAM missile लगाई जा सकती हैं। वहीं एंटी सरफेस वारफेयर के लिए इस पर आठ ब्रह्मोस एंटी शिप मिसाइल लगाई जा सकती हैं और युद्धपोत में एंटी सबमरीन वारफेयर के लिए दो ट्रिपल टॉरपीडो ट्यूब्स हैं। इसके अलावा two R B U six thousand anti submarine rocket launchers भी लगे हुए हैं। तारागिरी तीन हज़ार पाँच सौ दस टन वजनी है। इसे भारतीय नौसेना के in house bureau of naval design ने डिज़ाइन किया है और इसकी लंबाई एक सौ उनचास मीटर है। वहीं चौड़ाई की बात करूं तो 17.8 मीटर है और यह जहाज़ दो गैस टरबाइन और दो मुख्य डीजल इंजन के संयोजन से चलता है। और भारत में उन्नीस से अब तक 90 से ज़्यादा वारशिप्स, जिनमें छोटे क्राफ्ट से लेकर एयरक्राफ्ट कैरियर तक बनाए जा चुके हैं। वहीं तारागिरी स्टेल्थ फ्रिगेट में अत्याधुनिक हथियार, sensor, advance action information system, platform management system, world class modular बेहतरीन पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम समेत कई अन्य एडवांस फीचर्स हैं। इसे सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम से लैस किया जाएगा और दुश्मन के विमानों और जहाज रोधी क्रूज मिसाइलों का मुकाबला करने के लिए इसे डिज़ाइन किया गया है। वैसे बात करूं तो भारत के पास शिवालिक क्लास, तलवार क्लास और ब्रह्मपुत्र क्लास के कुल मिलाकर 12 फ्रिगेट्स मौजूद हैं, जिनमें सबसे भारी और अत्याधुनिक बासठ सौ टन वाले शिवालिक क्लास फ्रिगेट हैं। और ये ऐसे जंगी जहाज होते हैं जिनका मुख्य काम सिर्फ और सिर्फ हमला करना होता है। और आजकल स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट होते हैं जिनमें मिसाइलों को भी तैनात किया जाता है। वहीं इस तारागिरी युद्धपोत में एक 76 मिमी की ओटीओ मेलारा नेवल गन के अलावा दो ए के छह सौ तीस M C I W S gun लगाई जाएगी। इसमें एक साथ 35 अधिकारियों के अलावा डेढ़ सौ लोगों को तैनात किया जा सकता है। वहीं स्वदेशी स्टेल्थ फ्रिगेट तारागिरी का निर्माण 10 सितंबर 2020 को शुरू किया गया था और इसे पूर्ण होने में अगस्त 2025 तक का समय लग सकता है। अब आप लोगों का क्या कहना है नेवी के स्टेल्थ युद्धपोत तारागिरी के बारे में, कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी ही डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।